Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं Nuclei, जो कि Class 12 physics का थर्टीन चैप्टर है, उसकी एक बढ़िया वाली रैपिड रिवीजन करने वाले हैं, और वो भी तीस मिनट के अंदर। मतलब पूरा चैप्टर आप लोगों को सिर्फ तीस मिनट में पता लग जाएगा कि क्या क्या टॉपिक इसके अंदर है और क्या कुछ टॉपिक का लेवल है। मतलब एक बढ़िया तरीके से यहाँ पे रैपिड रिविजन होने वाली है। ऑलरेडी इसका वन शॉट करवा दिया गया है, जिसमें इसको बिल्कुल डिटेल में पढ़ाया गया है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है ऑलरेडी अपलोडेड है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा, और साथ में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो भी करवाए गए हैं। इसके जो नोट्स हैं आप लोगों को कल मिलने वाले हैं। मॉडर्न फिजिक्स के complete notes chapter eleventh, twelfth, thirteen and fourteen के नोट्स आप लोगों को कल मिलेंगे न्यू ईयर पे फर्स्ट ऑफ जैन को। ओके बेटा, तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। और जो नोट्स हैं वो आप लोगों को कहाँ मिलने वाले हैं, टेलीग्राम चैनल sunil jangra sir के नाम से है, वहाँ पे मिलने वाले हैं। इस टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। स्पेशली मैं इस तरीके से अब लगाने लगे क्योंकि ताकि आप लोगों को फोटो भी पता लगे कि हाँ सर का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ये है। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा जी, तो फटाफट से इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जितनी भी नोट्स हैं मैं एक बार दोबारा से पोस्ट करने वाला हूँ, सारे के सारे नोट्स, सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने करवाए हैं उनकी पीडीएफ तो आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के आज की हमारी क्लास को। और इसमें सबसे पहला टॉपिक आता है कंपोजिशन ऑफ न्यूक्लियस, मतलब न्यूक्लियस का कंपोजिशन किससे हुआ है, क्या कुछ है उसके अंदर। तो न्यूक्लियस जो है होता है भाई किसका, एटम का। उसके अंदर क्या होते हैं, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स होते हैं, जिनको कलेक्टिवली एक साथ जाना जाता है या कहा जाता है क्या, न्यूक्लियंस। तुमसे कोई अगर बोले कि न्यूक्लियंस क्या है, तो प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को एक साथ बोला जाता है क्या, न्यूक्लियंस। ओके बेटा, उसके बाद जो नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं किसी न्यूक्लियस में, जो नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं किसी न्यूक्लियस में, उसको बोला जाता है क्या, एटॉमिक नंबर, जिसको जेड से शो करते हैं। कई बुक में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को भी जेड दिखाया गया है, वो गलत नहीं है, वो सही है। क्यों? क्योंकि यार देखो, जो एटम्स होते हैं वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, तो जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होंगे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे। तो कई बुक में जेड को नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी दिखाया गया है, तो वो भी सही है, ठीक है। मास नंबर क्या होता है भैया? मास नंबर होता है total number of proton and neutron in nucleus, उसे बोला जाता है मास नंबर, जिसको कैपिटल ए से शो करते हैं। मतलब जो कैपिटल ए है वो क्या होगा, न्यूट्रॉन प्लस जेड। जेड कौन है भाई, number of proton, number of neutron, number of proton, इन सब इनको बोला जाता है क्या, मास नंबर। अगर मुझे न्यूट्रॉन निकालने हैं तो मैं क्या करूंगा यार, इसको इधर ले आऊंगा, तो N is equal to A minus Z हो जाएगा, तो ये निकल जाएगा यहाँ से क्या, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी। अब नेक्स्ट जो आता है वो आता है न्यूक्लियाइड। न्यूक्लियाइड क्या है, देखो अभी तक हमने पढ़ा है कि एटम के अंदर क्या होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, ये सब हमने पढ़ा है कि इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये सब पढ़ा। अब कोई एक एलिमेंट होगा उसके हिसाब से सारी चीज़ें स्पेसिफिक होंगी कि उसमें इतने प्रोटॉन हैं, इतने न्यूट्रॉन्स हैं, इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो उसके हिसाब से सब कुछ है, सब चीज़ें जो हैं वो स्पेसिफिक होंगी, ठीक है। तो वो होता है न्यूक्लियाइड। न्यूक्लियाइड होता है एक स्पेसिफिक न्यूक्लियस किसी एक एटम का, ठीक है, specific nucleus of an atom which is characterised by its atomic number and mass number. मतलब एटॉमिक नंबर और मास नंबर के हिसाब से ही उसको कैरेक्टराइज किया जाता है, बताया जाता है कि हाँ यार ये है।
ठीक है, कि ये आयरन है, ये हाइड्रोजन है, इस तरीके से। तो जो स्पेसिफिक होते हैं कि हाँ यार इसके इतने हैं मास नंबर, इसके इतने हैं एटॉमिक नंबर, तो उससे एक एलिमेंट बनता है, वो होता है न्यूक्लाइड। क्या होता है? न्यूक्लाइड। तो इसको शो कैसे करते हैं? इसको करते हैं एक्स। एक्स क्या होता है? Chemical symbol of the element होता है। यहाँ पे लिखते हैं हम क्या? जेड। जेड मतलब एटॉमिक नंबर। क्या लिखते हैं बेटा? एटॉमिक नंबर लिखते हैं। और यहाँ पे लिखते हैं हम मास नंबर। यहाँ पे भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसको कैसे याद करोगे? आप इसको मैन ऐसे याद कर सकते हो। मैन, मैन मतलब नीचे आएंगे नंबर, कौन से? एटॉमिक नंबर, ऊपर है M, M is the mass number. क्या है? मास नंबर, और वो क्या होता है? ए होता है। ठीक है, ऐसे आप याद कर सकते हो। एटॉमिक मास यूनिट क्या होती है? आप कोई सामान लेने जाते हो तो उसको किसमें मेजर किया जाता है? किलोग्राम में। ठीक है, आप लोगों को पता है कि यार एक किलोग्राम में क्या होगा? एक हज़ार ग्राम है, मतलब वन थाउजेंड ग्राम है उसके अंदर, आप लोगों को पता है पहले से। लेकिन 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 भैया अब एटॉमिक लेवल पे न्यूक्लियर साइज में अगर देखा जाए तो वहाँ पे जो यूनिट होंगी, एटॉमिक मास यूनिट होंगी, वो कुछ डिफरेंट तरीके से मापी जाती हैं। ठीक है, मतलब यहाँ पे इनको एक स्पेशल नाम दिया गया यूनिट्स को। एटॉमिक एटम्स के मास नोट करने के लिए जो यूनिट बनाई गई उनको एक नाम दे दिया गया एटॉमिक मास यूनिट, जिसको ए एम यू बोला जाता है। अब ये ए एम यू क्या है? जो एक एटॉमिक मास ऑफ यूनिट होता है ना, वो कैसे डिफाइन किया जाता है? वो होता है, देखो एक कार्बन ट्वेल्व एटम होता है, उसका मास ऑलरेडी बहुत कम होता है और उसका भी बारहवां हिस्सा, कार्बन ट्वेल्व एटम का जो मास है उसका बारहवां हिस्सा कहलाता है क्या? वो कहलाता है एटॉमिक मास यूनिट, एक एटॉमिक मास यूनिट। ठीक है, तो हमने लिखा वन बाई ट्वेल्व इंटू में मास ऑफ कार्बन ट्वेल्व एटम, जो कि कितना होता है one point nine nine two six seven eight into ten raise to minus twenty six kilogram. अब इसका बारहवां हिस्सा हमने निकाल लिया तो वो बनेगा कुछ इस तरीके से। बुक में इसको लिखा जाता है one point six seven into ten raise to power minus twenty seven kilogram से। तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि वन ए एम यू किसके बराबर होता है, one point six seven into ten minus twenty seven के बराबर होता है। न्यूक्लियर साइज, देखो यार किसी चीज़ जो न्यूक्लियर है उसका साइज कैसे पता लग जाएगा, उसका न्यूक्लियर का जो साइज है वो कैसे पता लगेगा, उसके रेडियस से पता लगेगा, उसके रेडियस से पता लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे बोला क्या गया, अच्छा यहाँ पे जितनी भी बात हम कर रहे होंगे न्यूक्लियर साइज की, वो सभी की सभी चीज़ें जो एक्सपेरिमेंटली हैं। किसके थ्रू है बेटा जी? एक्सपेरिमेंटली है। Okay, the volume of a nucleus is directly proportional to its mass number. ये देखा गया, ये एक्सपेरिमेंटली देखा गया कि जो वॉल्यूम होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, इसके मास नंबर के। ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, four by three pi r cube, volume लिखा किसका, किसका लिखा यार, ये वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को लिखा बीच में अंडाकार की शेप में, अंडाकार नहीं बोल सकते, गोलाकार बोलो वो ज़्यादा सही रहेगा। तो ये बन जाएगा इसके बाद directly proportional to mass number. Mass number क्या होता है, ए होता है। तो क्या मैं यहाँ पे आर क्यूब को ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, r cube is directly proportional to A. अब इस क्यूब को मैं इधर ट्रांसफर कर दूँ तो ये बन जाएगा आर, प्रोपोर्शनलिटी को हटाया तो इक्वल लगाएंगे, साथ में लगा देंगे कांस्टेंट are not, और ये बन जाएगा ए वन बाई थ्री। तो यहाँ से यहाँ से हम निकाल सकते हैं भैया न्यूक्लियर का रेडियस, और इसी से हम बता सकते हैं इसका साइज। ठीक है, तो ये जो are not है ये कौन है, ये कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू होती है one point two F M, F M मतलब fermi, ten raise to power minus fifteen metre होता है ये एफ, ये वाला एफ। चलिए न्यूक्लियर डेंसिटी क्या होता है? सिंपल, जैसे डेंसिटी क्या होती है, मास बाई वॉल्यूम। तो मास किसके बारे में पढ़ रहे हैं? न्यूक्लियस के बारे में पढ़ रहे हैं। यहाँ पे पूरा ये जो चैप्टर है न्यूक्लियस का, तो मास ऑफ न्यूक्लियस अपॉन में वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस। डेंसिटी क्या होता है बेटा जी? मास बाय में वॉल्यूम होता है। तो मास किसका? न्यूक्लियस का। वॉल्यूम किसका? न्यूक्लियस का। तो ध्यान से देखना, अब न्यूक्लियस के अंदर कौन कौन है? प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, वो सारे क्या कैसे हैं, वो सारे कैसे हैं, वो मिलके क्या है, उनको सबको क्या बोला जाएगा? मास नंबर बोला जाएगा। मतलब वो क्या है? ए है, नंबर, उनकी संख्या बोल रहे हैं, मतलब मास नंबर बोला जा रहा है, उनको बोलते हैं ए। अब हर एक का अपना अपना एक छोटा छोटा सा मास होगा, जिसको हमने एक नाम दे दिया, एवरेज मास नाम दे दिया, वो क्या था? एम था। एवरेज मास हमने नाम दिया एम। वो कितने हैं न्यूक्लियस के अंदर? ए हैं। तो मास ऑफ न्यूक्लियस कितना आने वाला भैया? M A. और वॉल्यूम आप लोगों को पता ही है कि four by three pi R cube, और आर की वैल्यू आप लोगों को पता है कितनी होती है, आर की value is R naught A one by three. तो क्यूब करेंगे, यहाँ पे क्यूब आ जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके का रिलेशन आया। तो भैया इसको और इसको करेंगे यहाँ पे पुट, तो जैसे आप पुट करते हो तो रिलेशन आता है डेंसिटी का कुछ इस तरीके से। यहाँ पे खास बात क्या है कि यहाँ पे ए नहीं आया, तो जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है? वो होती है इंडिपेंडेंट ऑफ मास नंबर। जो डेंसिटी होगी वो इंडिपेंडेंट ऑफ मास नंबर होती है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखना कि सारी जो डेंसिटी है वहाँ कहाँ पे कंसंट्रेट होती है भैया? न्यूक्लियस के सेंटर पे। एजिस पे जाते जाते वो कम हो जाती है, एजिस पे जाते जाते वो क्या हो जाती है? कम हो जाती है, ठीक है। चलिए अब एक फिक्स वैल्यू है, अगर कोई तुमसे पूछे कि क्या ऑर्डर होता है तो आप लोग ये बता सकते हो टेन रेज टू पावर सेवनटीन होता है, ठीक है। चलिए अब कुछ टाइप्स पढ़ेंगे एटम्स की, मतलब एटम को कब आइसोटोप बोला जाता है, अलग अलग एलिमेंट के एटम्स को कब आइसोबार बोला जाता है, आइसोटोन्स कब बोला जाता है, आइसोमर कब बोला जाता है, ये सब चीज़ें। तो आइसोटोप देखो यार, अभी हमने केमिकल एलिमेंट लिखा था, केमिकल सिंबल लिखा था एक एलिमेंट का ऐसे करके, और यहाँ पे लिखा था हमने ए और यहाँ पे लिखा था हमने जेड, ये लिखा था, ये था मास नंबर, ये था एटॉमिक नंबर, ठीक है। अब देखो इसको मैं टॉप बोल रहा हूँ, इसको मैं नीचे वाला पोर्शन बोल रहा हूँ, बॉटम बोल रहा हूँ, ये याद रखना। तो आइसोटॉप नाम में देखो क्या आ रहा है, टॉप, टॉप में मतलब ऊपर वाले, ऊपर वाले जिसके डिफरेंट हो। The atom of an element, an element which have same atomic number, atomic number मतलब जेड, एटॉमिक नंबर मतलब जेड सेम हो बट डिफरेंट मास नंबर हो, मतलब ए। भाई देखो टॉप नाम आ रहा है ना, तो टॉप वालों को डिफरेंट करो। जैसे कि वन एच वन है जिसको प्रोटियम बोला जाता है, वन एच टू है जिसको ड्यूटीरियम बोला जाता है, और वन एच थ्री जिसको ट्रीटियम बोला जाता है। ये तीनों क्या है भैया? आइसोटॉप्स हैं। क्यों? क्योंकि इनके ये, ये, ये अलग हैं और ये जो एटॉमिक नंबर है ये सेम है। ऐसे तरीके से होता है भैया आप लोगों के पास आइसोबार्स। आइसोबार्स का मतलब होता है, देखो बार क्या है, बार को मैं बॉटम कर रहा हूँ, बार्स बी मतलब बॉटम, तो बॉटम वाले डिफरेंट होंगे यहाँ पे, बार्स मतलब नीचे वाले डिफरेंट होंगे, बॉटम वाले डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर अलग अलग होगा। तो one H three two H sorry one H three हो गया, ठीक है। यहाँ पे है हीलियम का, हीलियम मतलब टू और थ्री, ठीक है। यहाँ पे क्या है हीलियम का टू और थ्री, तो ये थ्री और थ्री क्या है, सेम है, तो डिफरेंट कौन है यार, एटॉमिक नंबर। तो यहाँ पे क्या है, एटॉमिक नंबर अलग है, तो इसे बोला जाएगा आइसोबार। ऐसे ही यहाँ पे ओके बेटा, ऐसे आप लोग अलग अलग एग्जाम्पल बता सकते हो। तो ये आइसोबार्स हैं, ये आइसोबार्स हैं, ये आइसोटॉप्स हैं। तो आइसोटॉन्स क्या होता है, नाम से पता लग रहा है, आइसोटॉन्स मतलब न्यूट्रॉन्स, आइसोटॉन्स न्यूट्रॉन्स, ठीक है, जिनके न्यूट्रॉन्स सेम, ठीक है।
वो कहलाएंगे भैया सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, वो कहलाते हैं आइसोटोन। जैसे कि क्लोरीन मैंने लिया तो यहाँ पे सैंतीस है, यहाँ पे सत्रह है, तो सैंतीस माइनस सत्रह करेंगे। अभी जेड निकालना, एन निकालना सिखाया था, ठीक है, ए में से जेड निकालेंगे तो बीस बचेगा। ये है भैया पोटेशियम, पोटेशियम में उनतालीस माइनस उन्नीस करेंगे तो बीस बनने वाला है, ठीक है, बीस बच, एक मिनट मैंने कुछ गलत किया क्या, हाँ ये बीस बचेगा ना यहाँ से भी, सैंतीस माइनस सत्रह तो बीस हो गया, और उनतालीस माइनस उन्नीस ये भी बीस हो गया। तो ये दोनों क्या हैं, आइसोटोन्स हैं। एक आता है आइसोमर्स, जो कि सिर्फ आप लोगों को डेफिनेशन पढ़नी है, वैसे सिलेबस में तो शायद ये नहीं है, बट एनसीईआरटी में लिखा होता तो इसलिए मैंने यहाँ पे आप लोगों को रिवाइज करवाने की सोची। These are the nuclide with same atomic number same mass number, मतलब एटॉमिक नंबर भी सेम है, मास नंबर भी सेम है, बट इनके पास फिर होगा क्या, इनके पास होगा भैया but existing in different energy state, इनके पास डिफरेंट अलग अलग एनर्जी स्टेट्स होंगे, तो वो कहलाते हैं आइसोमर्स। देखो ध्यान से सुनना, जिसमें न्यूट्रॉन सेम है उसको टॉन्स बोल दिया, मतलब आइसोटॉन्स बोल दिया, जिसमें नीचे के सेम है मतलब एटॉमिक नंबर सेम है, एटॉमिक नंबर डिफरेंट है वो आइसोबार बोल दिया, और जिनके टॉप्स डिफरेंट है वो आइसोटॉप्स बोल दिया। आइसोमर क्या है, जिनका यार एटॉमिक नंबर भी सेम और मास नंबर भी सेम है, लेकिन डिफरेंट एनर्जी स्टेट में ये पाए जाते हैं। ओके चलिए, न्यूक्लियर फोर्स क्या होती है यार, न्यूक्लियस के बीच में कौन पड़ा है, न्यूक्लियस के बीच में पड़ा है कौन, प्रोटॉन भी पड़े हैं, न्यूट्रॉन्स भी पड़े हैं, ठीक है। तो उनको बांधे रखने के लिए एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, उसे बोलते हैं न्यूक्लियर फोर्स, या फिर आप बोलो एक सिंपल सा एक फंडा बोलते हैं कि भैया न्यूक्लियस में कौन है, न्यूक्लियस में है proton, neutron, proton proton proton, neutron neutron neutron. Proton पे चार्ज पॉजिटिव, न्यूट्रॉन पे कोई भी चार्ज नहीं, न्यूट्रल होते। तो फिर भी वो एक ही जगह है, फिर भी वो एक ही जगह है, तो इसका मतलब क्या है कि उनको कोई ना कोई फोर्स खींच के बांधे हुए है, एक जगह है, रखा हुआ है उनको, है ना। तो वो फोर्स कौन सी होती है भैया, वो फोर्स होती है nuclear force. Nuclear force is a strong attractive force. Attractive है तभी तो एक ही जगह है भैया, जो बाइंड करती है किसको, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को together inside a tiny nucleus. छोटा सा प्लेस होता है वो, बिल्कुल छोटा सा। इसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, करेक्टरिस्टिक्स हैं, ध्यान से समझ लेना, दो पेज में मैं इसको करवाने वाला हूँ, देखो यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, बिल्कुल अच्छे तरीके से तुम्हें समझ में आ जाएगा। पहली करेक्टरिस्टिक्स क्या है कि जो न्यूक्लियर फोर्स है वो क्या है भैया, वो कहाँ कहाँ लगती है, वो न्यूट्रॉन्स न्यूट्रॉन्स के बीच में लगती है, पेयर मैंने लिख रखा है, ए पेयर ऑफ न्यूट्रॉन्स के बीच में लगती है, पेयर ऑफ प्रोटॉन प्रोटॉन मतलब प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में लगती है, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में लगती है। ये सबसे पहली खास बात है, मतलब चार्ज का कोई चक्कर ही नहीं है, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में, न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में, ठीक है। दूसरी क्या है कि इंडिपेंडेंट ऑफ चार्ज होती है, अभी देखा था ऊपर की तरफ, तभी तो इंडिपेंडेंट ऑफ चार्ज है, कोई चार्ज का चक्कर ही नहीं हो रहा, ये सबके बीच में लग रही है, अट्रैक्टिव है। न्यूक्लियर फोर्स कैसी होती है, ये बिल्कुल शॉर्ट रेंज फोर्स होती है, थोड़ा मतलब थोड़ा सा भी डिस्टेंस अगर चेंज करते हैं ना तो ये न्यूक्लियर फोर्स उस हिसाब से चेंज होती है, बहुत ज़्यादा तरीके से चेंज होती है, तो ये शॉर्ट रेंज फोर्स होती है, क्योंकि न्यूक्लियस यार कितना बड़ा होता है, छोटू सा न्यूक्लियस होता है, बिल्कुल छोटू सा, और उसमें भी न्यूट्रॉन प्रोटॉन पड़े हैं, उनके बीच में फोर्स लग रही है, तो आप बोल सकते हो कैसी फोर्स है, शॉर्ट रेंज फोर्स है, short range. Nuclear forces do not obey inverse square law, ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो नहीं करती है, जैसे कि कूलम्स लॉ में नीचे की तरफ क्या होता है, आर स्क्वायर होता है, या बायोट सावर्ट्स लॉ में आर स्क्वायर होता है, ऐसा कुछ नहीं होता इसके अंदर, ठीक है। हाँ, डिस्टेंस के साथ घट रही है, डिस्टेंस के साथ ये इंक्रीज भी होती है, तो वो भी बात करने वाले हैं, बट इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो नहीं करती है, कोई फॉर्मूला नहीं है इसके लिए, एग्जैक्ट एक्सपेरिमेंट हुए थे। तो वेरिएशन विद डिस्टेंस अगर हम देखें, ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे एक ग्राफ तुम्हें बता रहा हूँ कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी ली मैंने और यहाँ पे है डिस्टेंस किसके बीच में, न्यूट्रॉन प्रोटॉन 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 और न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच का डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने पोटेंशियल एनर्जी ली। देखो जहाँ पे फोर्स अट्रैक्टिव होती है वहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, नेगेटिव होती है। वहाँ पे क्या होती है, नेगेटिव होती है, ये याद रखना। और जहाँ पे फोर्स रिपल्सिव होगी, या ये बोलो जहाँ जहाँ पे फोर्स रिपल्सिव होगी वहाँ पे आप बोल सकते हो कि पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव है, ठीक है। अभी इस डिस्टेंस के साथ जो वेरिएशन हो रहा है पोटेंशियल एनर्जी का, वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। देखो यार यहाँ पे कुछ ग्राफ कुछ ऐसा बनाया हुआ है, ये एक डिस्टेंस है जिसको मैंने बोला आर नोट, और आर नोट की वैल्यू कितनी है, पॉइंट एट एफ एम है। पॉइंट एट का मतलब point eight into ten minus fifteen है, मतलब इतना छोटा सा डिस्टेंस है ये, इतना छोटू सा डिस्टेंस है। तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये ग्राफ क्या इंडिकेट करता है कि भैया अगर हम डिस्टेंस आर नोट से कम रखते हैं, अगर हम डिस्टेंस आर नोट से कम रखते हैं, अगर हम डिस्टेंस आर नोट से कम रखते हैं तो देखो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो रही है, ऐसे इधर की तरफ क्या है, इंक्रीज हो रही है, तो मतलब ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, क्या है, पॉजिटिव है, क्या पॉजिटिव है, पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव है, लेकिन फोर्स कैसी है, रिपल्सिव है। For R less than R naught potential energy increase rapidly, ये इंडिकेट कर रही है कि स्ट्रॉन्ग रिपल्सिव फोर्स वहाँ पे लगेगी उनके बीच में। लेकिन अगर आर से बड़ा हो डिस्टेंस तो आप देखो कि क्या हो रहा है, जैसे जैसे आर से बड़ा है डिस्टेंस तो जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है डिस्टेंस, तो पोटेंशियल एनर्जी भैया क्या हो रही है, जीरो की तरफ जा रही है। तो for R greater than zero potential energy gradually decreases to zero, ये जीरो की तरफ घट रही है और एकदम से जीरो नहीं होगी, ये आगे जाके चार तक R naught is equal to four F M तक जाके ये जीरो होने वाली है, ठीक है, ठीक है। अब इसका मतलब ये क्या इंडिकेट कर रहा है भैया, ये इंडिकेट कर रहा है कि फोर्स इज अट्रैक्टिव, ये इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे फोर्स कैसी है, न्यूक्लियर फोर्स वो अट्रैक्टिव है। तुम्हें यहाँ पे ये बताना है कि पोटेंशियल एनर्जी जब इंक्रीज डिक्रीज हो रही है तो भैया फोर्स कैसी है, अट्रैक्टिव है या रिपल्सिव है। तो मैक्सिमम कहाँ पे है, देखो यार मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे है, तो मैक्सिमम क्यों है सर, ये माइनस में हंड्रेड है ना बेटा, ये कितने में, माइनस में हंड्रेड है। The attraction is maximum at इस डिस्टेंस पे, मतलब इस डिस्टेंस पे आके पोटेंशियल एनर्जी इस मिनिमम है, मिनिमम है तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन इस पॉइंट पे है। और जीरो कब होगी, जब डिस्टेंस कितना होगा, फोर एफ एम होगा, फोर एफ एम होगा। और जो ये नेगेटिव साइन होता है ना भैया, पोटेंशियल एनर्जी का जो नेगेटिव साइन होता है वो क्या इंडिकेट करता है, पोटेंशियल एनर्जी का जो नेगेटिव साइन होता है वो इंडिकेट करता है कि यहाँ पे अट्रैक्टिव फोर्स लग रही है। क्या लग रही है, अट्रैक्टिव फोर्स लग रही है। फिर जो न्यूक्लियर फोर्सेज होते हैं बेटा वो सैचुरेशन इफेक्ट दिखाती है। सैचुरेशन इफेक्ट का मतलब जो न्यूक्लियर फोर्स है वो आ, अपने पड़ोसी के साथ ही लग रही होती है, अपने पड़ोसी न्यूक्लियॉन्स के साथ ही लग रही होती है। जैसे a nucleon interact only with its neighbouring nucleons, ये होता है सैचुरेशन। ये होता है क्या, सैचुरेशन। मतलब अगर यहाँ पे एक न्यूक्लियॉन्स है तो ये इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ लगेगी, बाकियों के साथ नहीं, वो फिर आगे आगे वालों के साथ लगेगी, पड़ोसियों के साथ लगेगी, मतलब पड़ोसी के पड़ोसी के साथ नहीं लग रही है। तो इससे पता क्या लग रहा है, इससे समझ आ रहा है, इससे समझ में आ रहा है this property is supported by the fact that the binding per nucleon, binding energy per nucleon is same over a wide range of mass number. यहाँ पे बाइंडिंग एनर्जी लिखो, बाइंडिंग अरे चलो अभी मैं, तुम नोट कर लेना, ये क्या है बाइंडिंग एनर्जी, ऐसे लिख लो कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो है वो same over a wide range of mass number. समझ में आ गया भाई? अब ये है, ये इसके साथ लग रहा है, ये इसके साथ लग रहा है, ये इसके साथ लग रहा है, ये इसके साथ, ये इसके साथ, इनके बीच में फोर्स लग रही है, तो यहाँ की बाइंडिंग एनर्जी सेम रहने वाली हर एक के साथ, हर एक के साथ। ये फैक्ट बताता है यहाँ पे, ठीक है। स्पिन डिपेंडेंट कैरेक्टर्स क्या होते हैं इसके? देखो जो सेम डायरेक्शन में स्पिन हो रहे होंगे, जो सेम डायरेक्शन में स्पिन हो रहे होंगे उनकी बीच में जो फोर्स होगी न्यूक्लियर फोर्स, वो बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग होगी। जो एंटी पैरेलल होगी वो मतलब कम होगी, ठीक है, वो क्या होगी, कम होगी, ये याद रखना। Nuclear force between two nucleon having parallel spin is stronger than the than that between two nucleons having anti parallel spin. Exchange force क्या होती है भैया? देखो बोला क्या गया कि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए, उसके बाद ये सब चीज़ें बोली गई। The nuclear force between two nucleons arises from the constant exchange of particle. मतलब ये जो फोर्स लग रही है ना न्यूक्लियर फोर्स, ये कांस्टेंट एक्सचेंज हो रहा है पार्टिकल का, जिनको क्या बोला गया, मेसोन्स बोला गया, मेसोन्स बोला गया। ओके, तो ये एक्सचेंज हो रही है, एक्सचेंज फोर्सेस भी बोली जाती हैं। नॉन सेंट्रल क्यों है? क्योंकि सेंटर टू सेंटर नहीं लगती, ऐसा कुछ नहीं होता। The nucleus force between two nucleons does not act along the line joining their centre. ये नहीं है कि मान लो ये एक सेंटर है न्यूक्लियॉन का, ये एक सेंटर न्यूक्लियॉन, तो यहाँ पे अलाई कर रही है, अरे नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, तो ये सेंट्रल नहीं है, सेंट्रल फोर्स नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आइंस्टाइन मास एनर्जी इक्विवेलेंस। इसमें क्या बात बोली गई, देखो 1905, ठीक है, 1905 के अंदर आइंस्टाइन जी ने एक सजेशन दिया कि जो एनर्जी एंड मास है वो इक्विवेलेंट है। एनर्जी एंड मास जो है वो कैसे भैया, इक्विवेलेंट। उन्होंने बोला he predicted that if the energy of a atom changes by an amount E, मतलब अगर किसी बॉडी, सॉरी एटम बोल दिया ना मैंने, बॉडी बोलना था, एनर्जी ऑफ ए बॉडी किसी अमाउंट से चेंज हो रही है, मान लो ई अमाउंट से चेंज हो रही है, तो इतने से ही उसका मास चेंज हो रहा है। ध्यान से सुनना, its mass changes by an amount m, और ये किस तरीके से गिवन किया गया, m is equal to E by में सी स्क्वायर से। मतलब ध्यान से सुनना, किसी चीज़ का अगर हम मास बढ़ा रहे हैं, ठीक है, किसी चीज़ का अगर हम मास बढ़ाए तो उसकी एनर्जी बढ़ रही है, किसी चीज़ में से अगर हम एनर्जी ले रहे हैं तो उसका मास घट रहा है, कुछ ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। मतलब आप बोल सकते हो कि एनर्जी एंड मास जो है भैया वो इक्विवेलेंट है। ओके, अगर मैं यहाँ पे मास को वन ए एम यू लूँ, कितना लूँ बेटा जी, वन ए एम यू, और one point six six into ten minus twenty seven इसकी वैल्यू होती है, और सी की वैल्यू है ये, तो आप अगर इस इक्वेशन में से ई निकालते हो तो ई की वैल्यू आएगी one point four nine into ten raise to power minus ten joule आने वाली है। लेकिन अगर मैं इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहता हूँ, अगर मैं इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहता हूँ तो इसको मैं डिवाइड करूँगा one point six into ten raise to power minus उन्नीस से डिवाइड कर दूंगा, तो ये आएगा घूम फिर के कितना, nine three one mega electron volt, nine three one mega electron volt. मतलब एनर्जी आ गई नौ सौ इकतीस मेगा वोल्ट। वो कब आई, जब आपने मास लिया ए एम यू, एक ए एम यू, तो एक एम यू किसके बराबर बोल दोगे कि नौ सौ इकतीस मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के ये बराबर है। ये याद कर लेना, बहुत ज़्यादा जरूरी रिजल्ट है। नेक्स्ट, मास डिफेक्ट क्या होता है? देखो यार, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर कौन है, प्रोटॉन भी है, न्यूट्रॉन भी है। न्यूक्लियस के अंदर कौन है, प्रोटॉन भी और न्यूक्लियॉन्स भी है, ठीक है। तो हमने क्या किया कि जब ये न्यूक्लियस था, जब ये न्यूक्लियस था तब इसका मास देखा, ध्यान से सुनना, जब इसका, जब ये न्यूक्लियस था तब इसका मास देखा, और उसके बाद अगर हमने इंडिविजुअल न्यूक्लियॉन्स का मास देखा, इंडिविजुअल, ठीक है, न्यूक्लियॉन्स का मास देखा, ऐसे ये न्यूक्लियॉन्स है, इनका मास अगर देखा हमने तो वो ज़्यादा आया, वो ज़्यादा आया। तो भाई मतलब न्यूक्लियॉन्स का मास जो है, ध्यान से सुनना, न्यूक्लियॉन्स का मास जो है वो ज़्यादा है किसके मास से, मास ऑफ द न्यूक्लियस से। न्यूक्लियस के अंदर कौन है, proton neutron. Proton neutron collectively क्या बोले जाते हैं, न्यूक्लियॉन्स बोले जाते हैं। अगर मैं इंडिविजुअल सबका मास निकाल रहा हूँ, प्रोटॉन न्यूट्रॉन का एक जगह कर रहा हूँ जिसको न्यूक्लियॉन बोल रहा हूँ, वो मास ज़्यादा आ रहा है। जब वो न्यूक्लियस बनाते हैं तो वो मास कम आ रहा है। तो ये जो मास का डिफरेंस आ गया उसे बोला जाता है मास डिफेक्ट, ठीक है। तो हमने लिखा यहाँ पे मास डिफेक्ट कैसे बताएंगे, सबसे पहले हमने मास लिखा किसका, जेड लिखा, साथ में लिखा मास ऑफ प्रोटॉन, प्लस में नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स लिखे, कैसे, ए माइनस जेड से, मास ऑफ किसका, न्यूट्रॉन का, माइनस मास ऑफ न्यूक्लियस। ठीक, डिफरेंस आ गया जिसको डेल्टा एम बोला गया, जिसको क्या बोला गया बेटा जी, डेल्टा एम यहाँ पे बोला गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनना यहाँ पे कि ये मास गया कहाँ यार, जब न्यूक्लियस बनेगा ना तो क्या होती है, एनर्जी लगती है, तो ये एनर्जी कहाँ से मिलेगी, वो मास से ही मिलेगी। तो एनर्जी मास रिलेशन में यही तो बात बताई गई थी, एनर्जी यूज हो रही है, निकल रही है, लगी है, तो मास कम हुआ है, दैट्स वाई. ओके चलो, तो बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है भैया, Binding energy of a nucleus may be defined as the energy required to break up a nucleus into its constituent, मतलब proton, neutron, and to separate them to such a large distance that they may not interact with each other. Binding energy क्या होती है, किसी न्यूक्लियस के अंदर क्या है भैया, प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, उनको ब्रेक करना, या फिर बोलो कि न्यूक्लियस को ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड हो रही है, ब्रेक करके क्या कर रहे हो, प्रोटॉन न्यूट्रॉन को अलग अलग कर रहे हो, बहुत दूर तक ले जाना है। कहाँ तक ले जाना है, बहुत दूर तक ले जाना है। उस टाइम पे जो एनर्जी रिक्वायर्ड हो रही है, लग रही है, उसे बोला जाता है बाइंडिंग एनर्जी। क्या होती है, बाइंडिंग एनर्जी होती है। या फिर आप इसको इस तरीके से भी बोल सकते हो, आ, मतलब in terms of Einstein mass energy relation में भी आप इसको बोल सकते हो कि इनको बाइंड करने के लिए हमें एक एनर्जी की रिक्वायरमेंट हो रही है, ठीक है, इनको बाइंड करने के लिए एनर्जी की एक रिक्वायरमेंट हो रही है, तो वो एनर्जी कहाँ से मिल रही है, वो मास से ही मिल रही है। जो मास डिफेक्ट हो रहा है, जो डेल्टा एम जा रहा है, वही तो एनर्जी दे रहा है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। तो अगर हम इसको मास एनर्जी इक्विवेलेंस के हिसाब से लिखें तो इसको लिखा जाएगा डेल्टा ई बी, मतलब E B is the binding energy, delta M into C square. तो डेल्टा एम की वैल्यू यहाँ रही, इसको पुट करेंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। सी कौन है, C the speed of light. Okay बेटा, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियंस क्या है, देखो यहाँ पे था कि कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड हो रही है उनको ब्रेक करने में या फिर जोड़े रखने में, लेकिन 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 सुनो, बाइंडिंग एनर्जी हमने बताया कि इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी न्यूक्लियस को ब्रेक करने में, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट को अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंट को अलग करने में, ठीक है। अब मैं अगर बोलूँ कि भैया एक न्यूक्लियॉन्स को अलग करने में कितना वो लग रहा है, एक न्यूक्लियॉन्स को, एक न्यूक्लियॉन्स को अलग करने में कितनी एनर्जी लग रही है, तो वो होगी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स। अरे भैया न्यूक्लियस के अंदर कौन है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, ये न्यूक्लियॉन्स तो बोले जाते हैं, इन्हीं को तो अलग कर रहे हो। तो अब हर एक के हिसाब से मतलब एक नेट एनर्जी या फिर बोलो कि एक एवरेज एनर्जी सबके लिए कितनी आ रही है, वो होती है binding energy per nucleons. The binding energy per nucleons is the average energy required to extract extract one nucleon from the nucleus. तो इसको लिखेंगे E B, delta E B by में ए, और इसको बार से शो करते हैं। किससे शो करते हैं, बार से, डेल्टा ई बी बार से। ओके, अब ये जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स है ये हमें क्या बताता है, gives a measure of the force which bind the nucleons together inside a nucleus. मतलब अब हमने एक एक की निकाल दी ना, तो अब हमें ये पता लगा कि जो न्यूक्लियॉन्स है वो किस फोर्स से बंधे हुए हैं, वो यहाँ से पता लगता है, वो यहाँ से पता लगता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मान लो ए की वैल्यू छोटी है, मास नंबर की वैल्यू छोटी है, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कम है, तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स क्या होगी भैया, ज़्यादा आने वाली है, ज़्यादा आने वाली है, मतलब ज़्यादा एनर्जी से उनको बांध के रख सकते हैं, या फिर बोलोगे ज़्यादा एनर्जी से उनको तोड़ा जाएगा, तो मतलब वो क्या होंगे फिर, वो ज़्यादा स्टेबल होंगे। Higher the value of binding energy per nucleons, more stable the nucleus. उस टाइम पे न्यूक्लियस ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। चलिए तो एक बार न्यूक्लियस स्टेबिलिटी समझ लेते हैं कि क्या होता है। देखो यार, न्यूक्लियर के न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन होते हैं। तो यहाँ पे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों ही मेन रोल निभाते हैं स्टेबिलिटी के लिए, लेकिन केस ये होता है कि स्टेबल रहने के लिए नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ज़्यादा होने चाहिए। क्या होने चाहिए, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। वो आप लोगों को भी बात समझ में आने वाली। पहला होता है न्यूट्रॉन प्रोटॉन रेशियो। जो लाइटर न्यूक्लियाई होते हैं ना, हल्के हल्के न्यूक्लियाई होते हैं, वो ज़्यादा स्टेबिलिटी कब अचीव करेंगे, जब उनका एन जो है वो जेड के बराबर होगा, ठीक है। जब उनका एन किसके बराबर होगा भैया, जेड के बराबर होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो यार, अगर एन और जेड बराबर होंगे तो उससे क्या है कि देखो जेड का मतलब क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और एन का मतलब है कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में फोर्स लगेगी और इनके बीच में भी फोर्स लगेगी, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में भी लगती है फोर्स। तो जो प्रोटॉन प्रोटॉन की वजह से रिपल्शन हो रही थी ना, वो इन इसकी वजह से बैलेंस हो जाएगी। ध्यान से सुनो, एन इज इक्वल टू क्या है, Z, number of proton, proton proton के बीच में फोर्स लगेगी, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच में लगेगी, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में लगेगी। तो अगर ये बराबर होंगे तो न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन फोर्स लगा रहा है, न्यूक्लियर फोर्स, ये न्यूक्लियर फोर्स लगा रहा है, बट इनके बीच में एक रिपल्सिव फोर्स भी तो होगी जिसको बैलेंस ये दो कर रहे हैं। दैट्स वाई क्या होता है कि हल्के जो न्यूक्लियाई होते हैं उनमें मोस्टली क्या होना चाहिए कि N is equal to Z होना चाहिए, बट ये स्पेसिफिक रेंज के लिए होता है क्योंकि सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंटल थी। ओके, तो N is equal to N by Z is equal to बोल सकते हो आपकी वन होना चाहिए अगर लाइटर न्यूक्लियाई हैं। हैवी न्यूक्लियस के लिए क्या होता है भैया, हैवी न्यूक्लियस के साथ क्या होगा, हैवी न्यूक्लियस का मतलब है कि उसका मास नंबर इंक्रीज हो रहा है, मास नंबर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये जो रेशो है एन बाई जेड, ये मैक्सिमम 1.6 तक जा सकता है, मतलब वन तो होगा बट मैक्सिमम इसकी वैल्यू 1.6 तक जाएगी। और एक हैवीएस्ट अगर एलिमेंट है, एक हैवीएस्ट न्यूक्लियाइड अगर है, वो स्टेबल इस वैल्यू तक होगा, इस वैल्यू तक होने वाला है, क्योंकि उसके बाद ज़्यादा वो हैवी होगा तो उसमें क्या बढ़ेंगे भैया, <coughs> उसमें क्या बढ़ेंगे, ज़्यादा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे, आप ये बोल सकते हो। ज़्यादा नंबर ऑफ क्या आ जाएंगे उसमें, न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे, और न्यूट्रॉन्स आ जाएंगे तो तब भी फिर, फिर, फिर से वो क्या होगा कि मतलब वो बैलेंस नहीं कर पाएगा चीज़ों को, ठीक है। यह याद रखना है कि लाइटर न्यूक्लियाई के लिए एन बाई जेड जो होना चाहिए वो वन होना चाहिए, और अगर हैवीएस्ट में स्टेबिलिटी देखना चाहते हो तो ये नंबर रेशियो जो है वो वन पॉइंट सिक्स तक मैक्सिमम होना चाहिए। तो जेड इज जेड जो है, जेड ग्रेटर देन 83, उससे ऊपर कोई भी स्टेबल नहीं है, तो आप बोल सकते हो कि Z is equal to 83 पे ही स्टेबल है बिस्मिथ, ठीक है, इससे ऊपर हैवी स्टेबल नहीं है कोई भी। Okay, the nucleide having even protons and even neutrons are most stable. अच्छा, ये बार बार मतलब क्या, मतलब मैंने वो कहानी समझा दी कि स्टेबिलिटी कब हो रही होगी, क्यों हो रही होगी, है ना। मैंने कहानी समझाई आप लोगों को कि स्टेबिलिटी कब हो रही होगी और क्यों हो रही होगी, कि भाई नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स अगर ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा सही रहता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स अगर ज़्यादा होंगे फिर वो स्टेबल नहीं रहता, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स अगर वो ज़्यादा हो जाते हैं फिर वो स्टेबल नहीं रहता है। बट ये भी कुछ रेंज तक है, कुछ रेंज तक है। ओके, तो एक तरीका है यहाँ पे कि भाई जिनके पास इवन प्रोटॉन्स होंगे और इवन न्यूट्रॉन्स होंगे वो ज़्यादा स्टेबल होंगे, और 60% ऑफ the element जो है इस कैटेगरी में लाई करते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब ये एक कर्व है भैया बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का विद मास नंबर, जो आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे लिया हमने मास नंबर, इधर है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स। तो देखो यहाँ से शुरू होकर ये ऐसे चल रही है, फिर ये पीक आया, फिर ये पीक आया, फिर ये पीक आया, फिर ये ऐसे और ये ऐसे ऐसे, फिर एकदम से ऐसे हो रही है, ठीक है। तो ये क्या है, क्या ग्राफ ये शो कर रहा है, ये बता रहा है कि जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स है वो प्रैक्टिकली कॉन्स्टेंट है। देखो यहाँ से लेके ये प्रैक्टिकली लगभग सेम सेम सी है, मतलब यहाँ कितनी वैल्यू होगी ये और ये, इस रेंज में ये लाई करती है, जो कि बिल्कुल पास पास से की वैल्यू है, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि प्रैक्टिकली कॉन्स्टेंट होती है। प्रैक्टिकली क्या होती है, कॉन्स्टेंट होती है, मतलब इतने से इतने में ये मास नंबर का कोई चक्कर नहीं है। कितनी रेंज तक, 30 से ज़्यादा और 170 से कम। किसकी वैल्यू, ए की वैल्यू। ये ग्राफ इसने बताया था, ठीक है, बाइंडिंग एनर्जी पे, ठीक है। अगर भैया बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स जो है वो लोअर है, किसके लिए, जब ए कितना है, 30 से छोटा है, और ए कितना जब 170 से ज़्यादा है भैया। मतलब अगर लाइटर न्यूक्लियाई है, बिल्कुल लाइट है, ए से नंबर जो है 30 से कम, मतलब ए जो है 30 से कम है, तो भी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स कम आ रही है, कम आ रही है तो वो उतना स्टेबल नहीं होगा फिर। और अगर 170 से ज़्यादा ए, तो उस टाइम पे भी वो क्या आ रही है भैया, फिर उस टाइम पे भी वो क्या है, वो लोअर है, कम हो रही है। देखो इसके बाद यहाँ से, यहाँ से इस रेंज के बाद ये कम होनी शुरू हो रही है। समझ में आया? तो ये होता है इसके फीचर्स हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। न्यूक्लियर फिजन क्या होता है भैया? न्यूक्लियर फिजन वो फिनोमेना होता है जिसमें एक हैवी न्यूक्लियस क्या करता है, स्प्लिट होता है दो और उससे ज़्यादा न्यूक्लियस के अंदर, और एक लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो रिलीज करता है। जैसे कि हमने यहाँ पे लिया कि यूरेनियम 92 235 लिया, जिसको स्लो न्यूट्रॉन से बम्बार्ड कराया, फेंका उसके साथ, और ये मिल गया यूरेनियम 236 92। ये क्यों करा ऐसा कम, वो आगे जाके मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। इसके बाद क्या हुआ कि ये क्या हो रहे हैं, हैवी हो गए। हैवी होने के बाद ये क्या होंगे, अपने आप टूटेंगे। हैवी होने के बाद ये क्या होंगे, अपने आप टूटेंगे। तो ये बैरियम में क्रिप्टॉन में, ये न्यूट्रॉन, और न्यूट्रॉन कैसे, फास्ट न्यूट्रॉन में, और साथ में क्यू, क्यू मतलब एनर्जी रिलीज यहाँ पे हो चुकी है। कितनी एनर्जी रिलीज हुई बेटा, 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट यहाँ पे एनर्जी रिलीज हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये फ्रेगमेंट्स बने हैं, देखो ये क्या है, फिजन फ्रेगमेंट्स बोले जाते हैं। क्या बोले जाते हैं, फ्रेगमेंट, न्यूक्लियाई, ये फ्रेगमेंट्स बोले जाते हैं। तो ये जो फ्रेगमेंट्स है ये फर्दर से क्या है, मतलब जरूरी नहीं है कि स्टेबल ही होंगे, ठीक है, ये जरूरी नहीं है स्टेबल होंगे, तो ये न्यूट्रॉन रिच होंगे, मतलब न्यूट्रॉन रिच का मतलब इनके पास न्यूट्रॉन होंगे, ठीक है। तो ये अनस्टेबल होंगे, क्या होंगे, न्यूट्रॉन रिच, ज़्यादा रिच भी भाई अनस्टेबल कर देता है, ठीक है। तो ये कैसे होंगे, अनस्टेबल होंगे। तो अनस्टेबल होंगे तो ये इसका मतलब ये क्या है, रेडियो एक्टिव है। रेडियो एक्टिव मतलब जो अपने आप क्या करते हैं, रेडिएशन निकालते हैं, जैसे कि अल्फा बीटा गामा, ये रेडिएशन निकालते हैं, ठीक है। और ये तब तक निकालते रहे जब तक ये स्टेबल नहीं हो जाते, ठीक है। तो ये होता है न्यूक्लियर फिजन। अब मैंने यहाँ पे आप लोगों को ये देखो ये करके दिखाया था, स्लो न्यूट्रॉन का यूज़ किया, ये कैसा किया, क्यों किया, देखो यूरेनियम फिजन फैक्टर के, रिएक्टर के बारे में पढ़ लेते हैं। देखो जो फिजन मटेरियल होता है ना वो होता है यूरेनियम 235 92, ठीक है। अब ये हाईली फिजनेबल होता है, कैसा होता है ये, हाईली फिजनेबल होता है, जो कि नेचर में नहीं पाया जाता, जो कि नेचर में नहीं पाया जाता भाई साहब। तो नेचुरल यूरेनियम जो पाया जाता है नेचर में वो इन दोनों का मिक्सचर पाया जाता है, किसका, 238 का, ठीक है, और 235 का। और 235 बहुत ज़्यादा नहीं होता, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं होता, बस सिर्फ इतनी सी मात्रा में होता है, 0.7% ऑफ 235 होता है जो ने-, नेचर में पाया जाता है, और उसमें 238 जो होता है वो 99.3% होता है। तो अब इसी से काम चलाना भैया। अब क्या करते हैं कि भैया हम क्या करते हैं, इसको फिजनेबल बनाने के लिए क्या करते हैं, इसमें स्लो न्यूट्रॉन डालते हैं। क्या डालते हैं, स्लो न्यूट्रॉन इसको डालते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे पहले स्लो न्यूट्रॉन डाला और ये बन गया 236 92, इसको फिर हैवी बनाया गया, फिर इससे एमिशन हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे जो यूरेनियम 235 92 होता है ना भाई, इसके पास एक पॉसिबिलिटी होती है, मतलब ये अब्जॉर्ब कर लेता है स्लो न्यूट्रॉन को और अपने आप को बना लेता है 236 92, जो ऑलरेडी मैंने तुम्हें बता दिया। अब उसके बाद ये ब्रेक होता है, जब ये ब्रेक होता है फ्रेगमेंट्स बनते हैं अलग अलग, जैसे कि ये फ्रेगमेंट्स बने, ये बने और साथ में न्यूट्रॉन्स बन रहे हैं। तो न्यूट्रॉन जो बनते हैं ना ऑन एन एवरेज कितने बनते हैं, 2.5 बनते हैं। अब 2.5 के 5 नहीं यूज़ होते भैया, ठीक है, हर एक पर फिजन की बात मैं कर रहा हूँ, 2.5 न्यूट्रॉन्स प्रोड्यूस पर फिजन, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, फास्ट होते हैं। कैसे होते हैं भैया, ये न्यूट्रॉन्स होते हैं फास्ट होते हैं। अब इसका मतलब ये वाले जो फ्रेगमेंट्स बने हैं ये स्टेबल तो नहीं थे, तो मतलब ये इन न्यूट्रॉन्स को यूज़ कर सकते हैं, बट ये तो फास्ट न्यूट्रॉन्स है ना, तो इनको स्लो किया जाता है। इनको क्या किया जाता है, स्लो। फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को स्लो डाउन किया जाता है with the help of moderator. और मॉडरेटर कहाँ होता है, रिएक्टर में लगा होता है, जिसके अंदर क्या पार्टिकल्स होते हैं बेटा, डी टू ओ मतलब हैवी वाटर बोल सकते हो, ग्रेफाइट, बेरिलियम, इन सबको यूज़ करके इनको स्लो किया जाता है, ठीक है। और जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स होते हैं ना उनको 238 जो होता है यूरेनियम 238 वो एब्जॉर्ब कर लेता है। तो उस पॉसिबिलिटी को भी यहाँ पे खत्म कर देते हैं जब इनको स्लो डाउन कर देते हैं, जब इनको क्या कर देते हैं, स्लो डाउन कर देते हैं, ठीक है।
समझ में आ गया? तो भैया वन सिर्फ इनमें से 2.5 में से सिर्फ एक ही हम यूज़ कर लेते हैं रिएक्शन को ट्रिगर करने के लिए, और बाकी के बचे हुए क्या हो जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं विदाउट ट्रिगरिंग फिजन। ऐसा क्यों हो जाता है? जो रिएक्टर की कंस्ट्रक्शन है, जियोमेट्री है, उसके हिसाब से। मतलब उसमें क्या होता है, कैडमियम लगाए होते हैं जो कि इनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं न्यूट्रॉन्स को, ठीक है। चलिए उसके बाद होता है मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। रिएक्शन हुई, न्यूट्रॉन्स बने, अगर न्यूट्रॉन्स अब ज़्यादा हैं तो रिएक्शन अच्छी चलती रहेगी। मतलब देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे एक न्यूट्रॉन था, यहाँ पे तीन बन गए। अब मान लो फिर से अगर फिजन हो रहा है, फिर से फिजन हो रहा है, तो न्यूट्रॉन्स अगर ज़्यादा हैं तो वो चीज़ हमें कहाँ से पता लगेगी कि रिएक्शन चल रही है नहीं चल रही है, वो पता लगती है मल्टीप्लिकेशन फैक्टर से। मल्टीप्ली तो यहाँ पे के क्या बताता है बेटा, देखो के जो होता है ना, के वो बताता है हमें, एक पहले इसकी डेफिनेशन समझ लो कि ये रेशो होता है number of neutron present at the beginning of one generation to the number of neutron present at the beginning of previous generation. देखो पिछली रिएक्शन पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं। अब जैसे ये है प्रीवियस जनरेशन, हमने यहाँ पे क्या किया, एक स्लो न्यूट्रॉन को यूज़ किया। या यहाँ पे समझ लो कि भाई ये एक जनरेशन थी, इसके बाद ये स्टेबल नहीं होते हैं, तो इनका फिर से क्या होगा, फिजन होगा, टूटेंगे ये और फिर से यहाँ पे न्यूट्रॉन बनेंगे। अब मान लो अगली जब ये टूटे हैं तो न्यूट्रॉन कुछ पाँच आ गए, ठीक है, मान लेते हैं फॉर एग्जांपल अगर वो पाँच आ गए तो पहले कितने थे भाई, तीन, तो इसका मतलब पाँच अगर आए हैं तो इसका मतलब जो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन ट्रिगर करते हैं, स्लो न्यूट्रॉन ट्रिगर कर सकता है रिएक्शन को, तो वो हम पाँच में से बना सकते हैं with the help of reactor, nuclear reactor, ठीक है। तो के यहाँ पे बताता है कि रिएक्शन चलेगी, रुकेगी या ख़त्म हो जाएगी, जो भी है वो ये के बताता है। तो अगर के की वैल्यू भाई साहब ज़्यादा है किससे, वन से, तो उसका मतलब होगा कि number of neutron present at the beginning of one generation, fragments कोई एलिमेंट है उसका फिजन हुआ, उसका फिजन हुआ और उसके बाद फिजन के बाद जो हमें फ्रेगमेंट्स मिल रहे हैं वो फर्स्ट जनरेशन है। तो पहले कितने थे वो आ जाएंगे नीचे, और जो अभी हैं जो फ्रेगमेंट्स होने के बाद साथ में न्यूट्रॉन्स आ रहे हैं वो आ जाएंगे ऊपर। अगर के की वैल्यू एक से ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि भैया हमारे पास आगे रिएक्शन चलाने के लिए फ्रेगमेंट्स ज़्यादा हैं, सॉरी फ्रेगमेंट्स नहीं न्यूट्रॉन्स ज़्यादा हैं, ठीक है। अगर के की वैल्यू लेस देन वन है तो इसका मतलब है कि पहले के मुकाबले न्यूट्रॉन्स कम आए हैं, भाई पहले जो न्यूट्रॉन्स हमने यूज़ करे थे उससे कम आए हैं, तो इसका मतलब अब रिएक्शन रुक जाएगी, डाइज आउट हो जाएगी। और अगर बराबर आ रहे हैं तो इसका मतलब रिएक्शन जो है वो स्टेडी स्टेट में आ जाएगी, बराबर उसी रेट से चलेगी, ठीक है। नेक्स्ट है न्यूक्लियर फ्यूजन। क्या होता है यार, फ्यूजन में क्या होता है कि दो न्यूक्लियस जो होते हैं वो मिलते हैं और एक हैवी न्यूक्लियस बनाते हैं, सिंगल हैवी न्यूक्लियस बनाते हैं। तो यहाँ पे एक लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी जो वो रिलीज होता है, और इस प्रोसेस को करने के लिए एक बहुत ज़्यादा high temperature ten raise to power seven के और हाई प्रेशर की जरूरत होती है, जो कि ten raise to power six A T M होता है। ये रिएक्शन है जो आप लोगों को याद कर लेनी है, जो आपके बड़े काम में आएगी। इसमें स्टेलर एनर्जी आप लोगों को पता होनी चाहिए, जो एनर्जी हमें किससे मिलती है भैया, सन से एंड स्टार से मिलती है। जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होती है उसमें कौन सी एनर्जी होती है, एक तरीके से वहाँ से स्टेलर एनर्जी मिलती है हमें, मतलब जितनी एनर्जी सन, मतलब जो सन में एनर्जी होती है ना, उस लेवल की एनर्जी हमें यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन में फ्यूजन में मिलती है। ओके, तो अब यहाँ पे जो ये एनर्जी रिलीज़ हो रही है, ये फ्यूज़न के मुकाबले जो मतलब फ्यूज़न का जो प्रोसेस है उसमें जो एनर्जी रिलीज़ हो रही है उसको क्या बोला जाता है, थर्मोन्यूक्लियर एनर्जी बोला जाता है। हाइड्रोजन बॉम्ब इसी पे बेस्ड होता है। और सन में जो एनर्जी होती है वो क्या होती है भाई, उसमें ये न्यूक्लियर फ्यूज़न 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 होता रहता है। ठीक है बेटा, तो ये था न्यूक्लियर फ्यूज़न। ठीक है, तो के मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा भाई। कभी भी रिएक्शन जब करवानी है तो रिएक्शन करवानी है तो न्यूट्रॉन्स होने चाहिए ज़्यादा, अगर आपको उसकी ग्रोथ रेट बढ़ानी है, क्योंकि न्यूट्रॉन क्या काम करता है, ट्रिगर का काम करता है। अगर वो कम होंगे तो फिर वही कॉमन सी बात है कि वो बंद हो जाएगी, अगर वो सेम मात्रा में है तो उसी रेट से रिएक्शन चलती रहेगी। चलिए तो फिर इस वीडियो को यहीं पर निपटाते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को मिलेगा सेमीकंडक्टर का रिवीजन, थर्टी मिनट रिवीजन। चलिए इसके साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त, मिलते जल्दी से नए सेशन। सुबह, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।